चलो आज आपको में में सीथने जाने कि कैसे कोडिनेशन ये complex compound का आई-पीसी naming करते हैं चलो तो फ्ट जो टेर रूल से तुम रूल स्यादा ही लिख वाएंगे हम आपको में में चीजी बताएंगे कैसे कैसे naming होता है सबसे पहला काम करने कि कोई भी अगर आपके पास complex compound है तो सबसे पर नेमिंग के रहता है कटायन का यानि कि naming of कटायन फर्स्ट सबसे पहली बात एक चीज़ यहां तखना है जैसे मालों कि अगर आपके पास कोई भी complex compound है सबसे यहीं सिंपल सम बता रहें तो इसमें एक पार्ट के टायन होगा दुसरे पार्ट एनाइन वी होगा क्या बनें यह उसको एकसाप कर देजे यहां देखो naming of complex compound में क्या करें कि बोग के टायन सो ता और एक पार्ट में एनाइन होता है तो कौन पार्ट में के टायन एक कौन पार्ट में नाइन है तो सबसे जो first होता है तो के टायन से सबको मानू में potassium यह के टायन से जिसके वज़े से ही एनाइन होगा positive negative तो जब भी एक IPAC naming करोगे तो सबसे पहला तो के टायन को naming करना है यह तो रूल है तो पहले रोल नम्मडर पारल उप को यह ही कह जाएगा रोल नम्मर टू लखो आपके पास कटायन से नमिंग कर दो उसके बाद नेमिंग ओफЛिग этज और छुखने और इगान्ट के बारे में पीछे भी बात कर चुके हैं अगर है क्लोरी तो ख्लोरीडो बोल देंगे इसको ख्लोरो भी बोल सकते हैं ब्रुमीडो आईडीडो शल्पीडो यह सब चीज हैं बता चुके हैं अब अबिघेंड में है आपके पास प्राव चीज तो इसके ऊटे में उपनिताई द सब्सक्राइव आफ में वर्षाहां तो यहां पर कुछनः सकनी के जरूत नेbr an न्यूटरल लिगेंस में कोई चेनिंगं में करते हैं जिसके एसको एथिन2-vyमन से बोलते हैं हर एथिलीन नहीं पर कामन हो जाता है एथिन1,2-vyमन यह कि इसे talking इसके निवी है हैं में कोई छेटा नहीं कोई में चेनिग देख को एमीन डेख दो होते हैं है ईच टो बोलते है एक को तो लिगेंड्स के ऊपर रहा फोकस करने की ज़रूवत निया प्रिकेंड्स के बारे में पहले से भी डिसकस कर चुके है या निकि पहले अब हमनों क्या लिखते हैं कि तर यह देख नेमिंग करते हैं थाड़ देखो मारे पास क्या है और जिए से लिगेंट्स का नेमिंग होगा, तो नेमिंग ऑफ सेंट्रल मेटल एटम का नेमिंग करना होता है और central metal atom का जब भी आप naming करेंगे तो वहां पे दो तरीके से दिखा जाता है तो if the metal present हो सकता है आपका metals cation के form में, हो सकता है आपका metals inion के form में या हो सकता है आपका metals neutral हो no charge तीनों में कोई हो सकता है तो कह रहा है कि अगर मांग लो कि कोई charge नहीं है तो central metal atom का जो है ना मोही लिख दीजे अगर वो iron है तो iron लिख दो copper है कोई problem नहीं है अगर उसके ओपर positive charge है तब भी कोई तक लिख नहीं है जैसे उसका नहीं में वसे उसका naming दीजे लेकिन अगर उसके ओपर neutralis or negative charge है तब central metal atom के naming में बस थोड़ा सा आपको परिवर्तन करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा तो अगर वो zinc है तो zinc से काम नहीं चलेगा zincate बोलना पड़ेगा अगर वो copper है तो copper नहीं बोलेंगे cuprate बोलेंगे अगर वो मालनों की iron है तो उसको अब iron नी बोलेंगे उसको ferret बोलेंगे अगर वो PV है उसको plumbet बोलेंगे अगर वो gold है तो उसको बोलेंगे orate अगर वो मालनों की teen है तो उसको stelit बोलेंगे तो द्यार नगनम यह तुम्हारे पास IPC निम होता ही सब चीज़ों का जब आप अगर आपका जो कॉंपलेक्स पार्ट है अगर वो नेगेटिव मिल गया तब ही काम करना होगा अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे अब देखो उसके बाद अगर ऐसा condition होगा तब उसमें लोग यह एड करते हैं लेकिन अब देखो rule number 3 होगा rule number 4 में देखो order क्या इसका है rule number 4 में कहता है कि naming of complex ion यह तो हो जागा उसके बाद obsolation state लिखते है हुआ है है तो जब ही हम लोग बात करते हैं कि ज फिर इनीच करते हैं तो लैहां तो जाय में परी was दिया है अड़े पूर क्षब्ला Casey ृइ करते हैं फिर सब्सले करते हैं और और फिर सबसे last base का जैसे bracket close होता है oxygen state लेकिन अगर माल अगर हमनों को लिगेंड का अलर नेमिल करना है तो उस पर भी थोड़ा फोकस करना है कि लिगेंड का नालों को भी coordination compound के अंदर एक से ज़्यादा लिगेंड भी प्रेजेंट हो जाते हैं तो कह रहा है कि जो नेम ओफ लिगेंड है आपको हमेंसा क्या करना है हमेंसा एक alpha bit order में follow करना है नेम ओफ लिगेंड आर रिटन रिटन फर्स्ट विफूर दर नेम ओफ मेटर इन अलफा बिट ओडर यसे मालो तुमारे पास NS3 लिगेंड से CO4 लिगेंड से A means A से आता है यह कारवनाइल से यह औक्सलेटो है अलफा बेडिकल देखो गे तो यह पहले लिखेंगे फिर यह लिखेंगे सबसे लाश्ट में यह लिखेंगे तो यह चीज़ कर भी फोकस करना पड़ता है और एकसी ज्यादा लिगेंड्स प्रेजेंट होगा तब और कहा रहा है कि इव दो कॉंप्लेक्स कंटेंड जैसे कि लिगेंड्स का तो नंबर और समझ में आ रहा है कभी कभी क्या होता है कि लिगेंड्स में नंबर में भी डिफ्रेंस्येट रहेगा किसी में दो रहेगा किसी में चार रहेगा तो उसके लिए क्या करेंगे तो पांच वान रूल देखो इव दग कॉंप्लेक्स कंटेंड इव दग कॉंप्लेक्स कंटेंड to or more same of ligand then pre-prefix use करेंगे pre-prefix pre-prefix का मतलब अबता है die, tri, tetra यह सब यूज करते है are used to represent the ligand to represent the ligands अगर एक complex sign अगर आपके पास आप उसका naming करने जा रहे है तो पहले ligands का naming करोगे first और उसमें भी ligands में भी दिले करना है कि इसमें कितना ligands है अगर वो जैसे suppose करो cu है ns3 का whole 4 है तो हम क्या करेंगे 4 के लिए ligands तो लिखेंगे लेकिन यहाँ पर 4 जो इसका pre prefix होता है इसको पहले लिखना पड़ता है लेकिन इसमें भी देखो रूल एक है next इसमें जो 6-7 नमर इशार है अगर ligands ते अंदर मालों कि तुम्हारे पास क्या होते है डाइट अगर मालों कि ligands तुम्हारे पास complex ligands होई है जैसे अनो complex पड़ते थे ना IPC नम जो और गनीक पड़ते तो हाँ पे complex compound होता है तो यहाँ पर भी कुछ ऐसे complex हैं यहाँ पर कह रहा है कि अगर मालों कि तुम्हारे पास अगर एक सिरा था जैसे कि दो के लिए कर दाइट विए के अनदर November sauce का रहा मामिंपनुदन के और पर कहते दाइख के वरेक्याव फ्लीक्टेयं टाइट भी कर देख då बी टेंट्टेट नहीं बोलेंगे, बी ट्राइ मिलेंगे, बाइ ट्राइ बोलाई vision 2, in case thing 3,to represent the number of the स्कुल the number of the 68 are used to represent the number of the mass to represent the numbers of o it means this amount of務 Rendits यानि कि ऐसे भी कुछ Fest लिगेंज होता है जिनके नाम में ही इसे ilam त्राहिण त्राहिश का थेट्रा। जैसे कि हमनों पढ़ते हैं एथेन 1-2-डाइवी, अब डाइवी ना गया कि नहीं, जैसे टेटराइस टेटाइन से उनों पढ़ते हैं, वो जो इरिटी है जो रहता है, तो जिसके नेम में औरेडी दिखाई पढ़ रहे हैं कि उसमें नम्बरिं किया हुआ है, डाइट्राइ लिखा हुआ है तो उसके लिए हमनों फिर 20 वर्ड यूज करते हैं, जैसे यहां देखो, एफ ए है, एन का है, होल्ट्राइस, अगर मुआ लोग यहां पास कोई कॉम्पलेक्स कंपॉंड है, अगर हम लोग देखेंगे कि यहां पर 3 किया है, तो 3 कि लिए हम पर try नहीं करेंगे, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अब 3 के लिए हमको trees लिखना पड़ेगा, trees फिर इसको लिखेंगे, एथन वन को die है, तो change क्या क्या करेंगे, तो 2 के लिए हम लोग डाइना लिख के 20 लिखेंगे, 3 के लिए try ना लिख के trees लिखेंगे, 4 के लिए tetrakis, 5 के अब बिल्कुल सेम ही चलता है तो अब कुछ नया बताने लाग इसमें नहीं है इतना आपको करने के बाद क्या लिएन पड़ेगा After naming the central metal atom After naming the central metal atom हमें क्या करना पड़ेगा जैसे central metal atom का naming कर लेगे उसके बाद हमको यूज करना पड़ेगा Its oxidation state is written in bracket In bracket in roman order Oxidation state कब लिखेंगे जैसे हमारे पास central metal atom का naming कंपिट हो जाएगा उसके जस्ट बाद लिखना है अब इसमें देखो last और सबसे important point Name of complex Is written जब आप complex का जब नेम किजेगा Is written single word Single word Without Any space And No capital letter is used And no capital letter Is used Is used While starting by the naming The number of types Is The number of types Is The number of types Is अगर वो बाहर होगा तब, अब complex part start होगा, तो मंदर का naming करें दो, और इसके अदर naming में complex में सबसे पहला naming होता है ligands का, तो चलो ligands का naming करते हो लोग है, ligands से पहले 6 लिखना पड़ेगा, 6 के लिए क्या लिखते हैं, तो यह जो ligands है, इसका नाम है साइनो, और साइनो के अंद potassium थोड़ा सा distance पर आपको होना चाहिए, थोड़ा सा gapping देना बस, potassium, hexa, उसके बाद जब भी लिखेंगा पर एक single world में लिखेंग, इसके बीच में कोई gapping नहीं आगा, hexa silo, फिर इसका नाम होगा होगा hexa silo, फिर इसका नाम लिखना है, तो यह आपका iron, तो यह iron लिखा यह कुछ चेंज किया जाए, तो देखो तो यह जो complex part है, वो क्या है, यह kataion complex है, यह anion complex है, नाइन complex है, न्यूटरल है, कैसे बता करते हैं, potassium को गटाओ, potassium के उपर 4 plus है, यहाद रखना, तो 4 plus है, तो यहाँ पर क्योंकि 4 potassium है, अगर यहाँ पर 4 plus है, तो यहाँ पर 4 minus भी ह होता है, तो आइगन क्वाइर नहीं लिखते है, उसको ferret लिखते है, और लास्ट मॉक्सिसनल स्टेट, potassium का 1 into 4 कर देंगे, एपी का एक्स होता है, cn का होता माइनस 1, चार्ज होगा इसका, अस्रमिला के चार्ज को 0 है, तो 2 आजागा, 2 को लिखेंगे, रॉमन में, अपका यह नहीं होगा पूरा, चलो को और कुशन दिखास में, के थ्रिये, cn का 4 5, एलो, चलो, इसका होगा करना, इसका नहीं क्या होगा, पहले बार, कडान पार्ट इसके अंदर, कडान पार्ट पहले करते हैं, तो potassium, अब देख, potassium पाते हैं, आपके पास दो-दो लिखेंट्स आगे, तो जब भी दो लिखेंट्स आएंगे, तो आपको चेक करना है कि, अलफा बेटिकल पहले कौन आगा, साइनो है, यह नाइट्रोसिल है, तो साइनो पहले याद आगा, साइनो सभी पहले आपको इसके साइनो, कुछ नहीं है, तो डारेक्ट आप नाइट्रोसिल लिख सकते हैं, मोनो भी लिखने के जरूवत नहीं, मोनो भी लिखा जाता है, नाइट्रोसिल, अब कोबाल्ट, कोबाल्ट नहीं रह जागा, क्योंकि यह पार्ट पॉस्टिब है, इसके उपर निंगेटिव चा अब कुल मिला कि यह प्रॉस्टिब लाएगा, वो प्लस टू आएगा, चलो एक और कुछ न दिखा रहे हैं, इसका देखो निमी, CR, EN का है, होतराइस, बाहर है, CR3, इसका देखो निमी करना, तो इसमें तो कोई कटाइंग बाट है नि बाहर, अभी कॉंपलिक्स के पार सी अब ही रहेगा भी हाँ पर, लिगार्स पहले होगा, लिगार्स पर 3 है, तो 3 तो बाद में सोचागे कि 3 क्या है, किसके लिए लिख रहे हो, अथल 1, 2, डाय यह में, इसमें डाय पहले से यूज हो रहा है, तो अब यहां पर तीन के लिए ट्राइन ही यूज करेंगे, अब अब यह निगेटिव पार्ट है तो यह पॉस्टिव पार्ट है, बताया है, तो पॉस्टिव और न्यूटरल पार्ट के लिए इसके नेमिंग में कुछ चेंडिंग नहीं होगा, जो होगा उसका नेमिंग लिखना पड़ेगा, तो क्रोमियम, अब इसके बाद जैसे इसका स्टेट, इसके बाद में, तो इसको एक समानो, एन न्यूटरल लिगंट से, कोई चार्ज नहीं होता है, माइनस वर इंट्टू 3 इस इक स्टू 3 आएगा, तो थर्ड लिखोगे, और बाहर है, C, C, L को लिखेंगे प्रोटाइक्ट, एक चिज़ और बता दें आपको, यहा को कभी लिखते हैं, जो आउटर में होगा, 3, 4, पुछ भी हो, C, L है तो क्लोराइल लिखेंगे, K, तो पोटेंशियम लिखेंगे, ट्राइट, इसके लिए नहीं है, वो सिप कॉंप्लेक्स कंपाउंड के अंदर लिगा, इसके लिए लिखा जाता है, बस, चलो, इसको इम को इटा रहे हैं, कुछ, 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 एक, दो, और पर बता रहे हैं, उसके बाद तुमने को बढ़ने के लिए, जैसे मौल वर कुश्चन में इस तरस में जाए, M, H2O का होल 6, उपर में है 2+, और इसका करना है निविन, तो सबसे पहले क्या करेंगे, बाहर कुछ है ही न देंगे, यहां तक कुछ निए, चार्ज निगेटिव होगा, तब इसके नेंगेवी भी चेली न आता, लेकिन अभी फिलार यहां पर कुछ भी नहीं है, तो कुछ नहीं है, अगर इसके पर पोजिटिव चार्च है तो इसका मतलब यह है, कि एटम यहां ने एटम को यहां प्लस चार्ज है कोई नेमिंग में चेंजिंग नहीं आएगा मैंगिनिस और चार्ज है टू तो सेकेंड लिखना होगा और लास्ट में आपको लिखना पड़ेगा आएगा एक्सा एक्वा मैंगिनिस सेकेंड आए हम्हम हम्हें और उको देल मेंचें सियो है एक्वाइट वोल्फाइट नो तूबी है और बाहर सिय तूबी है इससे कोई फर्ट निपड़ेगा, Cytain part नहीं है, कॉंपेक्स में देगी, कॉंपेक्स में लिगयांड इसको पहले देखते हैं और लिगयांड में इसको पहले देखते हैं, यह नाइट्रो है, यह एमीन है, तो 5 के लिए होगी, penta, small liter होगा, penta, एमिन, नाइ्ट्रो, अबाल्ट किनके प्लस या लाए लाए लिए यह एक अटाइनिक कम्प्लेक्स है अब्सरेशन निकालोगे यह जीरो हो जाएगा इसका माइनस ओना था इसका माइनस टू हो जाएगा तो पिल्म लाएके थी आजाएगा थार्ट वो रहाएगा अब्सरेशन हम बना चुके हैं अब्सरेशन आपके लिए दिये जे उसके बाद उनलोग छेटोड़ा वाड़ कुछन आएगे तो यह बहुत सिंपल कुछन पांच कुछन तुमों के लिए लोस्त करदी जाएगा पहला NICU का होल फूर 2nd CO NS3 का होल फूर H2O CR 3rd CR NS3 का होल फूर फूर CO4 यह बहर है CR 4th मंदर 4 नमाल ले रहे NI CN का होल 4 उपर में है 2- K2 CN का है होल 4 प्लस प्लस इसको पी रहा टाइम नहीं 2-3 मिट की इसको अंदर फड़ा पड़ बना तो सब लग की तो की तो की तो आप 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 झाल झाल